अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Ak Gurjar Oficial में। दोस्तों अभी जो आपने स्टार्टिंग में वीडियो देखा है उस तरह का वीडियो बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा जिसका नाम है Alight Motion। अगर आपके पास नहीं है तो आप लोग गूगल या फिर प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, या फिर मैं टेलीग्राम और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। ऐसे ही न्यू न्यू राजस्थानी और हिंदी सॉन्ग में स्टेटस एडिटिंग वीडियो देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर आपको कोई सॉन्ग पर स्टेटस विडियो एडिट करवाना है तो दोस्तों आप लोग मुझे कमेंट में लिंक दे देना और सॉन्ग का नाम भी लिख देना, साथ ही मेरे को पता चल जाएगा, फिर मैं आप लोगों के लिए उसी सॉन्ग पे स्टेटस एडिटिंग वीडियो लेके आ जाऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। तो सबसे पहले आपको Alight Motion एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। हमारा Alight Motion एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। दोस्तों हमारा Alight Motion एप्लीकेशन ओपन हो रहा है, तब तक आप वेट करिए। दोस्तों हमारा Alight Motion एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। फिर आपको प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है और आपको मैं दो प्रोजेक्ट देने वाला हूँ, shake effect and beat mark. तो दोनों को आपको पहले Alight Motion एप्लीकेशन में इंपोर्ट कर लेना है। फिर दोस्तों आपको बीट मार्क को ओपन कर लेना है। बीट मार्क कुछ इस तरीके की रहेगी। अगर आपको यहाँ से लोगो चेंज करना है, अपना हमारा लोगो लगा हुआ मिलेगा तो आपको लोगो चेंज करना है तो यहाँ से कलर एंड फिल पे क्लिक कर देना है, या स्टार का आइकॉन पे क्लिक कर देना। यहाँ से आपका जो भी लोगो है उसे ऐड कर लेना। मैं आपको ऐड करके दिखा देता हूँ इस तरीके से। फिर दोस्तों यहाँ पर आपको फ़ोटो लगाना है। पहले मैं आपको बीट मार्क दिखा देता हूँ, फिर आपको बता दूंगा किस तरीके से लगाना है। यहाँ पर आपको लिरिक्स मिलेगा और आगे दिखा देता हूँ, यहाँ पर भी लिरिक्स मिलेगा। यहाँ पर ये लिरिक्स है और यहाँ पर ये ब्रेक है। तो आपको यहाँ से फ़ोटो चेंज करना है तो यहाँ क्लिक करेंगे and guys colour and fill पे क्लिक करना है, स्टार का आइकॉन पे क्लिक करना है और आपको जो भी फ़ोटो लगाना है वो आप लोग लगा सकते हैं। फिलहाल मेरे को यही फ़ोटो रखना है तो मैं यही रखूँगा। आप इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। फिर, फिर से यहाँ से आपकी बीट शुरू होएगी।
यहाँ पर ये अट्ठाईस सेकंड तक चलेगी। तो दोस्तों मैं आपको अब बिना देरी के हुए बता देता हूँ किस तरीके से एडिट करना है। यहाँ प्लस पे टैप करना है और मीडिया पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको फ़ोटो सिलेक्ट करना है। फ़ोटो आपको मैं टेलीग्राम चैनल में दे दूँगा, तो आप लोग वहाँ पर ग्रुप ज्वाइन कर लेना। यहाँ पर आपको ये वाला फ़ोटो है, इसको ऐड कर लेना है, फिट कंपोजिशन एरिया पर क्लिक करना है और यहाँ क्लिक करके इसको थोड़ा सा जूम कर लेना है और इसको मैं पहले एडजस्ट कर लेता हूँ इस तरीके से। यहाँ प्लस पे टैप करना है और आगे जाना है और इसको इस तरीके से मूव एंड ट्रांसफॉर्म कर लेना है और इसको इस तरीके से रखना है और इसको ऐसे कर देना है। दोस्तों फिर आपको प्लस पे टैप करना है, यहाँ से आयत को सिलेक्ट कर लेना, फिट कंपोजिशन एरिया पर क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया कर लेता हूँ मैं। फिर इसका कलर आपको वाइट कर लेना है। फिर यहाँ इफेक्ट पे करना है क्लिक और ऐड इफेक्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको ब्लिंक ऐड कर लेना है और इसको फुल बढ़ा लेना है। फिर दोस्तों आपको ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी पे जाना है और कॉन्ट्रास्ट पे जाके इसको ओवरले कर लेना है। फिर दोस्तों ये कुछ इस तरीके का हो जाएगा। यहाँ पर ये देखो, ये देखो इस तरीके से हो चुका है। फिर यहाँ से बीट शुरू हो रही तो यहाँ से बीट के हिसाब से आपको फ़ोटो लगाना है। यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ से मैं दो चार दो तीन फ़ोटो सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा कम कर लेता हूँ ताकि फ़ोटो अच्छे से एडजस्ट हो जाए। यहाँ पर मैंने कम कर लिया है और फ़ोटो भी ऐड कर लिए हैं। इनको पहले मैं एडजस्ट कर लेता हूँ इस तरीके से। आप भी इसी तरीके से एडजस्ट कर लेना। यहाँ पर मैं इस तरीके से कर लिया हूँ और इसको यहाँ से कट करेंगे and guys fill and composition area पर क्लिक करेंगे, ये ऐड हो जाएगा। फिर आपको यहाँ से बैक आ जाना है और आपको मैं शेक इफेक्ट दूंगा, उन पर चले जाना है। फर्स्ट में आपको ये वाला इफेक्ट मिलेगा तो यहाँ से यहाँ क्लिक करना है, इफेक्ट पे क्लिक करना है या कॉपी इफेक्ट पे क्लिक करना है, ये कॉपी हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पर चले जाना है बीट मार्क में, यहाँ बीट मार्क में आना है और यहाँ पर ये बीट है तो यहाँ पर फ़ोटो हमने ऐड किया था उन पर पेस्ट करना है। ये देखो कुछ इस तरीके से हो जाएगा। फिर आगे चले जाना है और आगे भी इसी तरीके से पेस्ट कर देना है। यहाँ पर मैं तीनों फ़ोटो पे पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ से लेकर आपका जब आगे ब्रेक आएगा वहाँ तक आपको ये इफेक्ट लगा देना है यहाँ तक। और यहाँ, यहाँ से आठ सेकंड से फिर से बीट शुरू होगी, यहाँ ब्रेक आएगा, फिर आपको आपकी बीट यहाँ से शुरू होएगी। तो प्लस पे टैप करना है, मीडिया पर क्लिक करना है। यहाँ पर भी आपको फ़ोटो सिलेक्ट कर लेना है। मैं आपको ऐड करके दिखा देता हूँ। यहाँ मैंने तीन फ़ोटो सिलेक्ट कर लिए, इनको प्लस पे टैप करके मैं ऐड कर लेता हूँ। फिर दोस्तों आपको यहाँ से एडजस्ट कर लेना है इनको अच्छे से। पहले मैं इनको एडजस्ट कर लेता हूँ, फिर आपको इफेक्ट लगा के बताऊँगा। पहले मैं इस फ़ोटो को इस तरीके से थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ और इसको इस तरीके से रख देंगे। फिर दोस्तों यहाँ आगे वाले फ़ोटो पे आ जाएंगे और यहाँ क्लिक करके फिट कंपोजिशन एरिया पर क्लिक करेंगे, ये भी हो जाएगा। फिर ये सेकंड वाला है, इसको भी इस तरीके से कर लेना है, ये भी इस तरीके से हो चुका है। फिर दोस्तों आपको यहाँ से बैक आना है और यहाँ पर दोस्तों गलत बीट मार्क ओपन हो चुका है, तो आप लोगों को शेक इफेक्ट में जाना है। यहाँ पर मैं ये सेकंड वाला शेक इफेक्ट है, इस पर इफेक्ट पर क्लिक करना है, कॉपी इफेक्ट पर क्लिक करो कॉपी हो जाएगा। फिर आपको बीट मार्क में चले जाना है। यहाँ से मैं हमने फ़ोटो लगाए थे वहाँ पर चले जाएंगे ब्रेक से आगे, तो आप लोग भी यहाँ से इस तरीके से आ जाना और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। यहाँ पर जैसे पेस्ट करेंगे ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा। यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ जल्दी से। दोस्तों यहाँ तक हमारा हो चुका है। फिर आपको इस वाले ब्रेक से आगे जाना है। यहाँ पर ये वाला है, यहाँ पर प्लस पे टैप करना है, मीडिया पर क्लिक करना है। यहाँ से पहले फ़ोटो ऐड कर लेना है। मैं आपको ऐड करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं तीन फ़ोटो ऐड कर लेता हूँ। यहाँ प्लस पे टैप करेंगे, यहाँ पर ये ऐड हो चुके हैं। पहले इनको एडजस्ट कर लेना है। यहाँ पर मैं एडजस्ट कर लेता हूँ। यहाँ फिट कंपोजिशन एरिया पर क्लिक करेंगे, ये हो जाएगा। यहाँ पर इसको भी मैं एडजस्ट कर लेता हूँ, फिट कंपोजिशन एरिया, और इसको भी कर लेता हूँ। यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये भी हो जाएगा। फिर दोस्तों आपको यहाँ से बैक आ जाना है और फिर से चले जाना है आपको शेक इफेक्ट में। ये थर्ड वाला इफेक्ट है, इसको कॉपी करना है। यहाँ क्लिक करेंगे, इफेक्ट पे क्लिक करके कॉपी इफेक्ट पे क्लिक करेंगे, कॉपी हो जाएगा। फिर आपको बीट मार्क में चले जाना है और यहाँ पर पेस्ट करना है। तो यहाँ, यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ ब्रेक से आगे है सोलह सेकंड पर, तो यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। यहाँ पर मैं जल्दी से पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ से लेकर आपको लास्ट तक ये वाला इफेक्ट लगा देना है। यहाँ से यहाँ ये है, मैं दिखा देता हूँ आपको। यहाँ से ये सोलह सेकंड से है जो ये यहाँ पर ब्रेक आएगा बीच में, और ब्रेक के बाद भी आपको ये वाला ही इफेक्ट लगा देना है। दोस्तों हमारा वीडियो बन के रेडी हो चुका है। फिर प्लस पे टैप करना है, यहाँ आयत को सिलेक्ट कर लेना है, फिट कंपोजिशन एरिया पर क्लिक करना है, कलर इसका ब्लैक कर लेना है, बॉर्डर एंड शेडो जाना है, इसको ऑन करना है और स्ट्रोक को वाइट कर लेना है और इसको टेन तक बढ़ा लेना है और इसको लास्ट में ले जाना है। यहाँ पर लास्ट में ले जाके इसको स्ट्रेच कर लेना है। फिर ब्लेंडिंग पे क्लिक करके लाइट टेन पे क्लिक करके इसको स्क्रीन कर लेना है। फिर दोस्तों आपको लोगो ऐड कर लेना है अपना छोटा वाला, जो मैं आपको बनाना सिखा दिया है ऑलरेडी। आप लोग को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, तो आप लोग वहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो। इसको मैं थोड़ा सा छोटा करके एडजस्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर इसको नीचे ले जाएंगे इस तरीके से, यहाँ पर मैं एडजस्ट कर लेता हूँ। फिर दोस्तों यहाँ पर क्लिक करेंगे ब्लेंडिंग पे एंड गाइस डिप्रिकेंस कर लेना है इसको, यहाँ पर फिर लास्ट में रख लेना है। फिर दोस्तों मैं आपको एक टेम्पलेट लाइट दूंगा, उसको भी ऐड कर लेना है। तो यहाँ पर यहाँ से ऐड करना है, तो मीडिया पर क्लिक करोगे और यहाँ पर वीडियो पे जाना है आपको।
टेम्पलेट लाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, तो आप लोग पहले वहाँ से डाउनलोड कर लेना टेम्पलेट लाइट को। मैंने यहाँ पर ये ऐड कर ली है और इसको फिर पहले एडजस्ट कर लेता हूँ, फिर थोड़ा सा जूम करना है इसको इस तरीके से। यहाँ पर ये कलर गायब होंगे। फिर ब्लेंडिंग पे क्लिक करके लाइटन पे क्लिक करना और स्क्रीन पे क्लिक कर देना है और इसको बॉर्डर लाइन से नीचे रख देना और इसका वॉल्यूम भी डाउन कर लेना है इस तरीके से। दोस्तों हमारा वीडियो बन के पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। आई होप करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को कर दीजिए लाइक एंड गाइस चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। फिर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से इस लाइन को फुल कर देना है ताकि आपके स्टेटस की क्वालिटी जो है लो ना हो। फिर एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना है। आई होप करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, जय भारत।